नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Samratlover में। तो आज का टॉपिक है चार मर्द ek ladki. मैं एक रोड पर टोल प्लाजा का काम करता था। गाड़ी वालों से नियम के मुताबिक मैं टोल टैक्स ले रहा था। अचानक एक कार आई जिसमें chaar ladke और ek ladki बैठी थी, लेकिन मैंने देखा कि वह लड़की लगातार रोए जा रही थी। मैंने कहा उस लड़की को, आप लोग कहाँ ले जा रहे हो? यह तो मेरे दोस्त हसीन की बहन है। लेकिन कार वाले लड़कों ने मुझे उसका उसका जवाब बहुत ही भारी शब्दों में दिया। मैं समझा कि शायद कुछ तो प्रॉब्लम है। मैंने उस कार को रोक लिया और बाहर जाकर पुलिस वालों को बताया। जब वह आए तो क्या देखते हैं, वह लड़की अकेली रोड पर खड़ी है और वह लड़के भाग गए थे। मैंने सोचा जा इससे बात करूं, क्या मामला है, लेकिन मैंने सोचा कि शायद यह मेरी जान पहचान की है, मुझे मुश्किल से बताएगी। मैंने पुलिस वाले से कहा, तुम जाओ और देखो कि क्या बात है। जब पुलिस वाले ने उससे बात की तो लड़की ने सब कुछ सच बताना शुरू कर दिया और कहने लगी कि मैं फला लड़के से मोहब्बत करती थी जो कि मेरा जानने वाला है। उसने मुझे घर से बिठाया और रात दो बजे हम रवाना हो गए। मैं बहुत खुश थी, लेकिन दिल में डर रही। जिसको मैं अपना मसीहा समझ रही थी वह वह किसी को फ़ोन मिला रहा था। रास्ते में उसके तीन चार दोस्त अपने साथ ले लिए। मेरा शोर करने का मन चाहा और फिर यह सोचकर चुप रह गई कि खुद ही तो मैं अपना घर छोड़कर आई हूँ, उनकी क्या गलती है। मुझे ना अपनी बेवा माँ का ख्याल ना आया और ना ही अपनी बहनों का। बस अब मेरा एक ही सहारा था। मैं सारे रास्ते की दुआ करती रही, या अल्लाह इस बार मुझे माफ़ कर दे और मुझे बचा ले, मैं दोबारा ऐसी गलती कभी नहीं करूँगी। मैं तो दूर खड़ा था, लेकिन पुलिस वाले ने मेरी तरफ का इशारा करने हुए कहा, आप इस भाई को का शुक्रिया अदा कर दीजिएगा क्योंकि इन्हीं ने मुझे आपकी मदद की है। उसके पास घर जाने के लिए भी किराया नहीं था। पुलिस वाले ने उसे अपनी कार में उसके घर छोड़ने आए ताकि सुबह होने से पहले पहले वह अपने घर में मौजूद हो। ख़वातीन हज़रात, मेरी तमाम बहनों से गुजारिश है, अपनी ना सही लेकिन अपने माँ बाप की इज़्ज़त का ख्याल तो रखा करें। घर वालों से ज़्यादा इज़्ज़त आपको कोई नहीं देगा। रही मोहब्बत की बात, तो वह अपने सब रब से करें। जितनी मोहब्बत आप अल्लाह से करोगे वह उतनी ही बुलंदियाँ देगा। एक दफ़ा उसके घर पर आकर तो देखो। और रहा सवाल लड़कों और लड़कियों की मोहब्बत का, यह तो आजकल जिस्म का सौदा है, किसी को रास आ जाता है तो किसी की जान ले लेता है। इसलिए मेरी सभी बहनों से गुजारिश है, इसलिए जो भी कदम उठाएं सोच समझ कर उठाएं, क्योंकि इसमें आपकी और आपकी माँ बाप की इज्जत दाव पर लग जाती है। तो ये रही आज की कहानी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।